आज हम बात करेंगे stock and consumer के उपड़ की ये क्या होते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे stock के उपड़, stock का क्या मतलब होता है मान लीजी, मैंने एक chips बनाए लिए अब chips बनाने के बाद जो माल बनकर तयार हुआ है उसी को बोलेंगे stock जो की sale के लिए ready है उसी को क्या बोलेंगे हम स्टोक बोलेंगे और सेकंड टोपिक है हमारा कंजूमर कंजूमर को हिंदी में क्या बोलता है भोकता बोला जाए भोकता कौन होता है जो अपनी सेर्टिफिकेशन के लिए अपनी नीड को पूरा करने के लिए किसी भी चीज को use करता है इस्तमाल करता है उसी को हम क्या बोलते हैं बोक्त यानि की consumer बोलते हैं जैसे कि for example मुझे भूग लगी थी तो मैंने रसगुला खा लिया उसे क्या हुआ रसगुला खाने से मेरी certification पूरी हुई मुझे certification मिली ना जो मुझे बूग लग रही थी तो मैंने रस्गुला खाया तो मेरी बूग दब गई तो वो क्या है मेरे लिए सर्टिपिकेशन पूरा करना हुआ तो मैं कौन हो गई हूँ मैं कंजूमर हो गई हूँ जैसे कि एक एक इसांपल और लेकर समझते हैं जैसे आपको नीड होती है एक लगजरी कार की और वो लगजरी कार आपको चलाने को मिल गई और वो कार आप चला रहे हैं आप कार चला कर आप बहुत खुश होते हो तो वो क्या है आपके सर्टिपिकेशन को पूरा किया है उस कार ने तो आप लोग क्या हो कंजूमर हो गए हो कहा जाएगा आपने कार को क्या किया है कंजूम किया है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, सस्क्राइब कीजिए, थेंक यू